दोस्तों, भारत वीरों की भूमि रही है। यहाँ पर बहुत सारे ऐसे वीर योद्धा हुए हैं जिन्होंने अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए अपने प्राणों तक की आहुति दे दी है। तो आज मैं एक ऐसे सच्चे देशभक्त और एक ऐसे शख्सियत के बारे में बताने वाला हूँ जिन्होंने जिन्होंने अपने प्राणों की रक्षा न करते हुए भी अपनी मातृभूमि की रक्षा की थी। तो आज हम बात करने वाले हैं maharana pratap जी के बारे में। दोस्तों, maharana pratap जी का जन्म 9 मई 1540 को कुंभलगढ़ में हुआ। उनके पिता का नाम उदय सिंह और उनकी माता का नाम रानी जयवंताबाई था। जयवंताबाई राजा उदय सिंह की 20 रानियों में सबसे बड़ी रानी थी, वह पटरानी थी। तो उनके ही उनका पुत्र ही सबसे बड़ा पुत्र था। राजा उदय सिंह के ऐसा माना जाता है कि सत्रह राणा प्रताप को छोड़ करके सत्रह और पुत्र थे, लेकिन राणा प्रताप को ही सबसे ज़्यादा स्नेह करते थे। तो राणा प्रताप शुरू से ही सैनिक कार्रवाइयों में भाग लेते थे, सैनिक कार्रवाइयों में इंटरेस्ट लेते थे और सैनिक स्किल सीखते थे। तो दोस्तों, इनकी सैनिक स्किल का पता इस बात से लगाया जाता है कि वो बहुत बहादुर इसलिए थे क्योंकि उन्होंने जब आ, मेवाड़ की जो पड़ोसी रियासतें थीं उन्होंने मेवाड़ की अधीनता मानने से इनकार कर दिया। तो राणा प्रताप खुद एक 2000 सैनिकों की और 2000 घुड़सवारों की एक सैनिक अभियान लेकर के अपनी पड़ोसी रियासतों के दमन के लिए निकले और उन पर शीघ्र ही सफलता भी पाई और उन पर विजय हुए। ये राणा प्रताप के जीवन की पहली सफलता थी और पहली विजय थी। तो जब किसी को पहली सफलता मिलती है तो उसकी खुशी अलग ही होती है। जब वो अपने दरबार में गए तो खुद राजा उदय सिंह ने उनका भव्य स्वागत किया था। उनकी माता जयवंताबाई ने उनको गले से लगाया और बड़े स्नेह से उनको आशीर्वाद दिया। तो ऐसा भी कहा जाता है कि रानी जयवंताबाई ने जितने आभूषण पहने थे वो सारे उतार करके राणा प्रताप के ऊपर से वार करके अपनी दासियों को बांट दिए थे। तो इसी से पता चलता है कि जयवंताबाई भी बहुत एक दानीवीर किस्म की लेडी थी। अब राणा प्रताप के अंदर स्किल तो शुरू से ही बहुत अच्छे से डेवलप हो रही थी। दोस्तों, 1570 में राजा उदय सिंह की तबीयत थोड़ी सी खराब हो गई। तो उस समय में रानी भटियानी उनकी सेवा करती थी, जो कि उनकी सबसे प्रिय रानी थी। तो 1572 में 1572 तक आते आते राजा उदय सिंह की तबीयत बहुत बिगड़ गई। एक दिन उनके सीने में जबरदस्त दर्द हुआ और उनकी हृदय आघात से या उनके सीने में दर्द होने से उनकी मृत्यु हो गई। तो दोस्तों, उनका पूरा परिवार शोकाकुल हो गया, शोक में डूब गया और पूरा मेवाड़ ही वहां उस टाइम शोक में डूबा हुआ था। तो दोस्तों, राजपूतों में एक परंपरा थी और एक मेवाड़ में एक परंपरा थी कि जो उसका राजा का उत्तराधिकारी होता था वो राजा के अंतिम संस्कार में शामिल नहीं होता था। तो रा, राणा प्रताप उनके योग्य उत्तराधिकारी थे। अब राणा प्रताप अपने पिता की अंतिम यात्रा में शामिल होना चाहते थे और अंतिम यात्रा में शामिल हुए और वहां पर जाकर के उनको मुखाग्नि दी। लेकिन एक उनके साथ वहां पे एक षड्यंत्र रचा गया। रानी भटियानी जब जब राजा बीमार थे तो उनके उनकी देखभाल करती थी, उनकी केयर करती थी। उस समय उन्होंने राजा उदय सिंह से अपने बेटे जगमाल को उत्तराधिकारी होने के लिए हामी भरवा ली थी। अब अब जगमाल राजा बनने के लिए बड़ा उत्सुक था और राजगद्दी पर जाकर के बैठ गया। ये बात मेवाड़ के जो प्रमुख सामंत थे उनको हजम नहीं हुई, क्योंकि वो चाहते थे कि मेवाड़ का जो राजा हो वो एक योग्य होना चाहिए, लेकिन जगमाल सिंह के अंदर वो वाली बात उनको नजर नहीं आती थी। दोस्तों, वहाँ के जो मेवाड़ के जो प्रमुख सामंत थे उन्होंने विचार, विचार करके राणा प्रताप को राजगद्दी पर बैठाया। दोस्तों, 1572 में प्रताप महाराणा प्रताप बन गए थे और ये महाराणा की जो उपाधि है दोस्तों, ये सबसे पहले हरीम ने लगाई थी। उसके बाद जो जितने भी मेवाड़ के शासक आए उन्होंने इस महाराणा की उपाधि को धारण किया। और ऐसा बताया जाता है कि महाराणा प्रताप तेरहवें शासक थे, मेवाड़ के तेरहवें शासक थे। अब उन दिनों दोस्तों मुगलों के, मुगलों का आतंक था, मुगल हर जगह अपने, अपना राज्य स्थापित करना चाहते थे, तो वो मेवाड़ को भी अपने अधीन लेना चाहते थे। मेवाड़ के जो आसपास की जितनी भी देसी रियासतें थी उन्होंने मुगलों की अधीनता स्वीकार कर ली थी। दोस्तों, आमेर के राजा भगवान दास ने भी मुगलों की अधीनता स्वीकार कर ली और अपनी बेटी जोधाबाई का विवाह अकबर से करने के लिए राजी हो गए और अकबर से कर भी दिया। तो दोस्तों, जब मेवाड़ के आसपास में जहाँ हर जगह पे मुगलों की अधीनता स्वीकार कर ली, मुगलों के, मुगलों के अधीन हो गए, तो ये बात maharana pratap को भी बिल्कुल हजम नहीं हो रही थी और उधर से अकबर को भी ये बात हजम नहीं हो रही थी कि एक छोटा सा मेवाड़ हमारी अधीनता स्वीकार नहीं कर रहा है और हम इतने राज्य, हम इत, हमारा इतनी बड़ी सेना है और हमारे पास इतने अस्त्र शस्त्र है, लेकिन एक छोटा सा मेवाड़ हमारे अधीन नहीं हो रहा है। अब maharana pratap ने एक कसम खा ली थी कि या तो मैं स्वतंत्र ही मरूंगा या मेरा राज्य स्वतंत्र ही रहेगा या फिर मैं प्राण जा-, प्राण जाएंगे मेरे। अब maharana pratap मरने से नहीं डरते थे, उन्होंने सोच लिया था ये हमें चाहे मरना पड़े लेकिन हम जब तक हमारी आखिरी सांस होगी हम कभी भी गुलाम नहीं होने देंगे और ना ही कभी गुलाम होंगे। अब दोनों ही अपनी तरह से सही थे। अब अकबर अपने आप को वहां का बादशाह घोषित करना चाहता था और maharana pratap अपने आप को स्वतंत्र रखना चाहता था। जब दोनों के बीच में बात नहीं बनी तो दोनों के बीच में युद्ध होना संभव था। अब अकबर ने सोचा कि इन, युद्ध करने से पहले एक बार maharana pratap को संधि प्रस्ताव भेज के देख लेते हैं, ताकि यदि वो मान जाएं तो अच्छा है, क्यों बेकार में युद्ध किया जाए। महाराणा, ऐसा बताया जाता है, कुछ इतिहासकार ऐसा बताते हैं कि maharana pratap ने चार योग्य सेनापतियों को वहां संधि प्रस्ताव के लिए भेजा। सबसे पहले उनके मिट बोले जलाल खां को, अ, मेवाड़ में भेजा, लेकिन राणा प्रताप ने उनको मना कर दिया। फिर उन्होंने सबसे योग्य सेनापति मानसिंह को वहां पे भेजा, लेकिन मानसिंह को भी राणा प्रताप ने मना कर दिया। फिर भगवान दास को, राजा भगवान दास को उन्होंने भेजा, लेकिन भगवान दास को भी मना कर दिया।
लास्ट में अकबर ने, जब अकबर को पता चल गया था कि maharana pratap अब अधीनता स्वीकार नहीं करेंगे, लेकिन एक बार और मैं टोडरमल को भेज करके ये कोशिश कर लेता हूं ताकि दूसरे जो राजपूत हैं उनको ये लगे कि बादशाह अकबर ने तो maharana pratap के साथ संधि करने की पूरी पूरी कोशिश की, लेकिन maharana pratap युद्ध के लिए नहीं माने और उन्होंने युद्ध के लिए हमें मजबूर किया। तो उन्होंने फिर टोडरमल को वहां पे एक संधि प्रस्ताव के साथ भेजा, लेकिन उनको भी वही रिप्लाई मिला, वही जवाब मिला जो बाकी सभी को मिला था। तो अब जब सारे वापस आ गए तो अकबर को बड़ा गुस्सा आया और अकबर ने एक बहुत बड़ी सेना मानसिंह के नेतृत्व में 1576 यानी कि 1576 में मेवाड़ पर आक्रमण करने के लिए भेज दी। अब ऐसा कोई काल नहीं रहा दोस्तों जिसमें अपने दुश्मनों की खबर नहीं मिल पाती थी। maharana pratap को भी बराबर मुगलों की खबर मिल रही थी कि मुगल क्या चाह रहे हैं, मुगल क्या योजना बना रहे हैं, और मुगलों को भी maharana pratap की सारी खबरें मिल रही थी कि maharana pratap क्या तैयारियां कर रहे हैं। तो दोनों तरफ से युद्ध की तैयारियां की गई और मानसिंह एक बड़ी सेना लेकर के मेवाड़ पर, मेवाड़ के पास पहुंचा। दोस्तों उस समय maharana pratap ने अपने बचपन के दोस्त भीलों के साथ मिल करके, भीलों को भी अपने साथ लेकर के एक योजना बनाई कि हम यहाँ गुरिल्ला युद्ध से लड़ेंगे। गुरिल्ला युद्ध यानी वहाँ पहाड़ी क्षेत्र होने के साथ साथ पहाड़ों में, पहाड़ों में छिप छिप कर वार करेंगे। दोस्तों ऐसा माना जाता है कि भील अचूक थे, उनके निशाने अचूक होते थे, वो जहां से भी तीर मारते थे उनका निशाना लगता ही लगता था। तो उनके तीरों से बचना मुगलों के लिए बहुत मुश्किल काम था। अब maharana pratap ने अब पूरे अस्त्र, maharana pratap ने अपनी सेना के लिए पूरे अस्त्र शस्त्र भीलों के लिए तीर कमान भिजवाए। अब युद्ध की तैयारियां शुरू हो गई, भील पहाड़ों में जाकर के बैठ गए और maharana pratap की सेना भी वहां चली गई। तो अब 21 जून 1576 को मानसिंह, मानसिंह एक बड़ी सेना लेकर के हल्दी घाटी के युद्ध में, हल्दी घाटी के मैदान में पहुंचा। तो राणा प्रताप भी उनको देखकर बड़े उत्तेजित हो गए और वो अपने सुरक्षित जगह को छोड़ करके मैदानी क्षेत्र में युद्ध के लिए आ गए। दो, दोस्तों यही उनकी, कुछ इतिहासकार मानते हैं दोस्तों यही उनकी सबसे बड़ी भूल रही कि वो अपने सुरक्षित ठिकानों को छोड़ करके मैदानी क्षेत्र में युद्ध करने लगे। यदि वो अपने सुरक्षित सुरक्षित क्षेत्रों में और सुरक्षित पहाड़ों में रह करके युद्ध करते तो अकबर की सेना और मानसिंह की सेना के लिए बहुत मुश्किल होता उनसे पार पाना। अब दोनों तरफ से युद्ध शुरू हो चुका था और ऐसा माना जाता है, ऐसा बताया जाता है कि शुरू के दो घंटे मुगलों की सेना पर बहुत भारी पड़े। मुगलों की सेना को एक तरह से उखाड़ दिया था राणा प्रताप की सेना ने। अब एक सोची समझी साजिश के तहत मानसिंह अपना हाथी लेकर के राणा प्रताप के घोड़े के सामने आया। राणा प्रताप के पास हाथी भी था और एक घोड़ा था जिसका नाम था चेतक। राणा प्रताप हमेशा युद्ध में चेतक को ही लेकर के जाते थे और राणा प्रताप अपने शरीर पर लगभग 360 केजी वजन रखते थे। एक ऐसा बताया जाता है कि 80 केजी का तो वो भाला रखते थे और लगभग 200 केजी की उनकी दो तलवारें होती थी।
और, और उनका जो कवच कुंडल मिला करके लगभग 360 केजी वजन वो अपने ऊपर कैरी करते थे। और इतिहासकार बताते हैं कि राणा प्रताप की जो हाइट थी वो साढ़े सात फुट थी और उनका वजन 110 केजी था। 110 केजी का व्यक्ति 360 केजी वजन अपने ऊपर कैरी करता था, तो उससे आप मान सकते हो, उससे आप समझ सकते हो कि उनके सीने में और उनके बाहुबल में कितना जोर होगा। तो दोस्तों, जब मानसिंह अपना हाथी लेकर महाराणा प्रताप के सामने आया तो महाराणा प्रताप ने उत्तेजित होकर अपने चेतक को इशारा किया। जैसे ही चेतक को इशारा मिला तो चेतक ने पिछले पैरों पे खड़े होकर के अपने दोनों अगले पैर उस मानसिंह के हाथी के सूंड के ऊपर रख दिए। अब राणा प्रताप ने अपना भाला चलाया। मानसिंह तो उस वार से बच गया, लेकिन उनका महावत उस वार से नहीं बच पाया और महावत के वो भाला लगने से नीचे गिर गया और नीचे गिरते ही उसने अपने प्राण त्याग दिए। तो दोस्तों, इसमें एक बहुत बड़ी दुखद घटना ये हुई, जब चेतक ने अपने दोनों अगले पैर हाथी के सूंड के ऊपर रखे थे तो मानसिंह ने भी बड़ी चतुराई से और बड़ी सोची समझी साजिश के तहत हाथी के सूंड के पास दो कटार बांध रखी थी। उनको पहले से ही अंदाजा था कि ऐसी घटना हो सकती है, तो वो दो कटार थी वो राणा प्रताप के घोड़े चेतक के पैर में लग गई, जिससे चेतक बुरी तरह घायल हो गया। अब मुगलों की जो सोची समझी साजिश, साजिश थी, उसके, उसमें उन्होंने अपने जो प्रशिक्षित जो सैनिक थे उनको मानसिंह ने अपने चारों तरफ लगाया हुआ था, ताकि जब भी महाराणा प्रताप हमारे ऊपर अटैक करें तो आप उनको घेर कर मार देना। अब जब झाला सिंह ने ये देखा कि राणा प्रताप संकट में हैं तो वो तुरंत उनके पास आए और उनको कहा, महाराज, हे अन्नदाता, मेवाड़ को आपकी ज़रूरत है, आप ये मुझे आपका छत्र और कवच मुझे दे दीजिए और आप यहाँ से सुरक्षित चले जाइए ताकि आप फिर से युद्ध के लिए तैयार हो सको। लेकिन जैसे ही राणा प्रताप ने ये सब सुने तो वो क्रो-, क्रोधित हो गए और उन्होंने कहा, नहीं, इसमें तो हमारी कायरता है कि हम यहाँ से भाग जाएंगे।